हालो बारोकोर वर्चुल लंडिंग मां आपनु स्वागत छे आज आपरे आपराप्ट पाठ्थे पुष्टक ना पहला पुष्टरी विजब पहला पाठ्थनी शरुवात करवी छे यहनु नाम छे राशानिक प्रक्रियाओ अने समेगरण बरोबर राशानिक प्रक्रियाओ विसे थोड़ी गणी चर्चा तमें गया लेक्ष्ट सोरी नौमा दुरोल में तमें चर्चा करिये से बरोबर प्रशन युओ थाए को तो भेह रोजीन दा जिवन मां कई व्रासानिक प्रक्रियाओ थती होए तो रोजिन्दा जिवनमा जोवा मर्ती राशानिक प्रक्रियाओना उदाहरना पो आओ प्रस्ना पुछा इन तो मिया इन लिस्ट लख्यू छे और आप बधा लिस्टी कमे परेजित छो बराबर सौथी पहला तो उनारामा ओड़ाना ताप माने राखेल दुदनू बगडी जवू इ राशानिक प्रक्रियाओ छे पच्छी पत्रू होई खिली होई लोखन नो टुकडो होई इने बेजवारी हवामा खुल्लू राखिये तो एनी पर काट लागे क्लियर इपनिक राशानिक प्रक्रियाओ छे पच्छी द्राक्ष मा आथवन थाए तो एमा थी आलकोहल बने द्राक्षना आथवन थी अलकोहल बनुवो पची रसोडामा ख्वराक बनुवो रसोडामा जे ख्वराक बनावियेचे ने पन एक राशायनिक प्रक्रिया जे पची आपने जे स्वासोस छ्वास करियेचे ने पन एक राशायनिक प्रक्रिया जे अने दुदमाथी दई बनोओने एपन राशानिक परक्रिया छे तमें कोई पन राशानिक परक्रिया जोशन बेड़ा तो कोई पन वस्तु दाखला तरी के उवं तमने सिंपल उधारना बोगे दुदमाथी दई बने तो दूदनी जे प्रक्रुती होए जे स्वभाव होए ये दैमों नथी होतो येनो मतलब सुथ हो बेटा के वस्तुनी प्राणबिक प्रक्रुती औने स्वभाव चैने ये बदलाई जाए राशायनिक प्रक्रियामा थाई शू तो राशायनिक प्रक्रियामा खास याद राकवानू कि वस्तुनी प्राडंबिक प्रक्रुति अने उड़क बडलाई याए वस्तुनी अखास याद राकवानू बेड़ा वस्तुनी प्राडंबिक प्रक्रुति औने ओड़क बढ़लाएं, कोईपन राशानिक प्रक्रिया मा आवूज थाए, कोईपन वस्तू होई, बरबर येनी प्रारंबिक प्रकृती अथवा तो ओड़क जे होए ने, येमा परिवर्तन थाई, औने कोई नवी प्रकृती अथवा तो ओड़क वारो पदात बने, तो अपने आपने एक राशानिक प्रकृती अथवा तो ओड़क ने, बरबर उट हमने प्रावूती शमझाओ, बहुत सिंपल वस्तू है, बरबर मेगनेशम नी पट्टीनु दहन करूँ बरबर अवे मेगनेशम नी पट्टीनी दहन करवा माटे आपने शुकरीशु बिटा के आउँ एक बर्नर लेशु आप बर्नर ने जोध छे ये जोध पर आपने शुकरूँ जो बेडा अज चीपिया थी आपने पकड़ी बाणवानी चीपिया थी पकड़ी अने मेगनेशम नी पट्टीने बर्नर पर गरम करवानी मेगनेशम नी पट्टी लए अने पच्छी सवथी पेला तो येने काच पेपर थी साप करवी बड़े मेगनेशम नी पकड़ी अने बर्नर पर गरम करवानी तमें गरम करशोन बेटा एले एमा राख उत्पन न थाए ये राख छेन ये निचे राखेला वाच गलास मा एकठी करवानी आई बदी राख उत्पन थाए तो ये राख छेन बेटा आपरे क्या एकठी करी शू आ वज गलास मा एकठी करवानी क्लियर शू थाई चे अनू अवलोकन करवानी फरिवार शू करवानी तो प्रवुत्यावी चेक मेगनेशम नी पट्टी नू दहन समझाओ तो एक मेगनेशम नी पट्टी लेवानी काच पेपर थी एने साप करवानी क्यार बाद चिपिया वड़े पक्री आकुलती मा बतावया मुझब बरवर एने बर्नर पर गरम करवानी आ दर्म्यान एमा जे उत्पन फती राक चेन एन दीचे राकेला वच क्लास मा एने एक्ठी करवानी क्लियर बरवर तो सवथी आ प्रवुत्ती पड़ती आपने केटलाग प्रस्णोध बवे कि वे मेगनेशम नी पट्टी नू शा माटे गसवी बड़े शा माटे काच पेपर थी गस्वी बड़े जे आव प्रस्णोध बड़े तो एक वस्त तो याद राको बेटा है आप मेगनेशम चे ने खुब सक्क्रिया जातो चे एले आप मेगनेशम चे ने इसू कर चे बेटा तो हवा मना ओक्सीजन साथे प्रक्रिया करी और एणी पर ओक्साइट नू स्थाई पड़ बनावे अब ओक्साइट नू स्थाई पड़ बनाव शोन एले शररता थी शू थाए यहनू दहन न थाए एले जो काच पेपरती गसी देवा मावें तो पिलू ओक्साइट नू पड़ दूर थाए अने इस सररता थी आजे दहन साथे संक्रायला ओक्सीजन साथे प्रक्रिया करी और एए मेगनेशम ओक्साइट मार उपांतर रिठ थाए क्लियर इटला माटे मेगनेशम नी पट्टी ने काच पेपरती गस्वी पड़े जे फरी बार मेगनेशम नी पट्टी ने सुकाम काच पेपरती गस्वी पड़े कारण के मेगनेशम एक खुबस क्रियासिल दातू छे एनी उपड़ सू थाए तो मेगनेशम ओक्साइट भी शके इतला माटे एने सर्गावता पहला एले के घरम करता पहला एने सुकर भी पड़े जे बिड़ा तो काच पीपर थी गस भी पड़े बीजो प्रस्त ना थाया पड़ो कि शरुआत्मा कि मैगनेशम नी पट्टी जे कि एक केवा रंग नी होए तो बहुत सिंपल वस्तु बेटा कि मैगनेशम नी पट्टी ने आपने काच केपर थी गसी जे एले शरुआत्मा एक चड़कता सफेद रंग नी होई क्लिया चड़कता सफेद रंग नी पाचो त्रीजो सवाल थाए कि शा माते मैगनेशम नीज पट्टी लेवा मावे तो एपन आपने बहुत सरर्दाती सम्झेक मैगनेशम दातो शें बिजाए बिजी बदी दातो वो करता खुब वदारे सक्रिय दातो शे इतले एश सरर्दाती सर्गी उठे जे माते मैगनेशम नी पट्टी नोज उप्योप करवा मावे जे क्लियर पर चौथी वाद कि वोच ग्लास माँ शानी राख पैदा थाए और ये राख नो रंग के ओओ अधा प्रस्त न थाए तो वोच ग्लास माँ जे राख उत्पन थाए शें ने ये राख मैगनेशम उक्साइड नी होई खास याद राखो बिढ़ा मैगनेशम उक्साइड नी राख होई और पाछो विजो सवाल शू चेक वे राख नो रंग के ओओ होई तो आ राख नो रंग सफेद होई क्लिए? तो आपड़े शू करिवटा क्यों मैगनेशम नी पट्टीनों दहन करिऊ क्लिए? नहीं मैगनेशम नी पट्टी दहन करिऊ सब्सक्वा नहीं १ास-वा खुबच क्रिया से एनी पर मेगनेश्यम ऑक्साइट नो एक स्थाई पड़ बनेलू होई चे यह काच पेपर गस्वाती यह स्थाई पड़ चे यह शू थाए तो दूर थाए पने स्थाई पड़ दूर थाए यह सररता थी यह हवा माना स्वरी अद्धहन साथे नू जे ऑक् क्रिया कर इन मेगनेश्यम ऑक्साइट बनावी शके तुम मां बहुत सरण ताकी सर्गी शुके क्लियर इतला मांटे मेगनेश्यम नी पट्टी ने काच पेपर ती गस्वी पड़े पड़े पशी प्रस्ना पाचो भी जो थाए कि मेगनेश्यम नी पट्टी ने काच पेपर लेवा मावे तो मेगनेशम दातू बधारे पट्थी ख्रिया जिल दातू छे वरबबर इतले सररताती यहनु दहं था इसके वाते मेगनेशम दी पट्थीड लेवा मावे शे पसिवर पाच्व शवाले ठाय कि वाच गलास मुझा प्रशानी राख होए तो मेगनेशम उक्साइड नी राख होए और राखन दो रंग के ओवाए तो सफेद होए पाचो पाच मोशवाल होए कि आधर्न्यान थती जे राशाइनिक प्रक्रिया चे ए राशाइनिक प्रक्रिया नू समीकरन लखो तो बिल्कुल सेमपल बेटा तम मेगनेशम उक्साइड बनें एंजी ओदोटू बनें समीकरन ने हम्मेशा संतुलिस स्वरूप माँ लखोव बढें पर बटतो आइं तू टू एम जी ओ लखोवा प्रटू ने टू एमजी ओ लखोवा प्रवुद्ति सम्झावी और निचे ना प्रस्तो ना जवाबापो ए प्रस्तो ना जवाब आटला पांच प्रकार ना प्रस्तो पुछी शके। क्लियर? हवे अपने एक बिजी प्रवुद्ति न थी बनवी पन कुंकुमा मुतमने सम्झाव। प्रवुद्ति यवी झे? प्रवर ओके तो एनी आपरे चर्चा करी अवे आपड़े एक बिजी राशानिक प्रक्रियाने टुंख माँ समझ मी छे के बाई प्रवुद तिये भी छे कि लेड नाइट ते ताने पोटेशम आयोडाईड है पने पोटेशम आयोडाईड है लेड नाइट त्रेट नुँ अनु शुत्र बेटा बरोबर याद रागो पीबी अनो थ्री ट्वाईज अने पोटेशम आयोडाईड नु शुत्र के आईज है क्लिया आप बंद्य वच्चे नी राशानिक प्रक्रिया समझाओ आओ प्रस्न पूछे बरोबर तो आपरेशु गरवानु बेटा बहुँ सिंपल जे कावी एक टेस्ट्यूब लेवानी एमा तमारे लेड नाइट्रेट नु द्रावन लेवानु पोटेशम आयोडाईड नु पंद्रावन अज लेवानु आपंद्रावन सो रूपे जो है अने आनु नाशानिक प्रक्रिया जे थाई छेनु आपने अवलोगन करवानु क्लियर हवे आपने शु गरवानु जो बेटा तो तमने प्रस्ण पूछे अलग-अलग प्रस्ण पूछे आप्र उत्ती पड़ती कि लेड नाइट्रेट छे एना द्रावन नु रंग के हो है तो आनो र द्रावन नो रंग छेने आनो रंग नारंगी बुखरो हो हुए क्लियर हवे शु थाई बिटां क्या सफेद ने नारंगी बुखरो एटले के पोटेशम नाइट्रेड छो लेड नाइट्रेड नाने पोटेशम आयोडाइड अब बन्ने द्रावन नो बेगा करशो ने तो आधरावन नो रंग सफेद हुए है क्लियर हवे पाचो प्रस्थ नहीं हो था एक ब्याल लेड नाइट्रेट अने पोटेश्यम आयोडाइड बनने बेगा था है तो तमारे याद राख वाण बेड़ा है कि शू बने मैं तमने आगरपन बात करी थी कि हम्मेशा पहलो गटक चेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचें अवे तमारे अहीं जो आगुए, कि आ बाजू PB1 छे तो आ बाजू PB1 छे, तो आ बाजू PB1 छे, ओके क्लियर, चलो, आ बाजू N3 केट लाजे तो 2 छे, आ बाजू N3 केट लाजे तो 1 कल छे, तो आने बेय करवा माटे शू करूँ पड़े तो आहीं आगर बेय लगवा अवे तमारे शाथे साथे राचानिक समय करने संतुलित केम करूँ एने एनी फन समझेन आप तो जो जो चलो, आ बाजू K केट लाजे तो 1 छे, आ बाजू K 2 छे, तो यहां 2 लखी देवारा, क्लियर? चलो, आई केट लाजे तो 2 तो आहीं पन आई 2 छे, आने शू केवा ब आने पोटेशं नाइट्रेड केवाए ओके, तो प्रस्न पूछे, एक बेलेड नाइट्रेड अने पोटेशं आयोडाइड वच्चे नी थती राचानिक प्रक्रियानू संतुलित समय करन लखो, यहो आपने त्रिजो ब्रस्न पूछे पर अने आदर्म्यान शू रंग परिवर्दन थाए? प्रस्न पूछे कि बेल रंग परिवर्दन शू थाए? तो तमारे जो आनो क्या बंदे नो मिश्ल रंग के वो तो तो सफेद तो पर अबर पछी ये बंदे मचे राशानिक प्रक्रिया थे आ निपजो बने जे ने तारे रंग परिवर्तन माती ये रंग पीरो धेई जाए क्यो धे जाए बेडा? पीरो ख्लियर तो प्रस्टासों बुचे बेडा कि लेड नाइट्रेट नने पोटेशम आयोडायर वच्चे नी राशानिक प्रक्रिया नो समिकरन लखो तो आपरे शु लखी शु विड़ा कि लेड नाइट्रेट नू द्रावन अने पोटेशम आयोड नाइट्रेट नू द्रावन छे ने एक टेस्ट्टूब मा लेवानू एले केक कस्नरी मा लेवानू बन्ने वच्चे थती राशानिक प्रक्रिया पर थी निचेना प्रस्तो न हो है तो सफे पोटेशम आयोड डाइट ना द्रावन लो रंग के वो है तो ना रंगी बुखरो बन्ने वच्चे नी थती राशानिक प्रक्रिया नू समेग संतुली समीकरन लगोता संतुली समीकरन छे किटला प्रस्णों जे दो जो आप्यलो रंग वारो प्रस्ण विजो प्रस्ण त्रीजो संतुली समीकरन वारो प्रस्ण अने पची चोथो प्रस्ण रंग पड़िवर्तन लो पूछे तो में तमना आगर पन वाद करी थी के शरुवात माचे वस्तु होय ने पदार्थो एने प्रक्रुती नू उड़क बन्ने बदलाई जाए तो इवी प्रक् अगत्यानी प्रक्रीण ने चल्चा करें बेडान तो इह लासानीक प्रक्रिया परची तमने एक वस्तु नी खबर पड़ियांसे अब मेगनेशननी पट्टी नहीं आपने दहन करें उन्तो पुष्कर प्रमार मौ उसमा उत्पन न थाए उसमा उत्पन थाथी प्रक्रिया इने उसमा शेपक प्रक्रिया गैर ben अपर या पाथमों को बद्धीज राशानिक प्रक्रियाय हो जँड मेरे अगत्या भर स्वे prosecution कि राशानिक प्रक्रिया दर्मिया कया फेरफारों जोवा मड़े तमें बदी राशानिक प्रक्रिया उनी चर्चा करें बेटा तो तमें जोवेडा कि राशानिक प्रक्रिया माँ शू फेरफार जोवा मड़े तो गणी वकद जे पदार्तों लिदा होय ने पदार्तों नी भौतिक अवस्ता बदलाए बौतिक अवस्ता इटले के घंग प्रवाहियाने वायू छे ने बरबर ये अवस्ता हों बडलाए पदार्थिनी बौतिक अवस्ता बडलाए बिजी बाद जो बेटा नहीं रंग परिवर्तन था उने गणिवकर सू था तो रंग परिवर्तन जो आ मड़े बिजी बाद में तमने बिली मेगनेशन नी पट्टीनू उदाहरना भी मेगनेशन नी पट्टीनू तमें दहन करों तो उस्मा उर्जा उत्पन न थाए एनो मतलब सू था बेटा के प्रक्रिया दर्म्यान गणिवकर तापमान पन बडलाए राशानिक प्रक्रिया दर्म्यान कया कया प्रकार ना फेरफारो थाए जन बेटा एक खास जोवानू प्रवर अने गणिवकर एवु बनें किट्निक राशानिक प्रक्रिया ओ एवी होए कि एमा किट्लाक वाईयो उत्पन न थाए आप वाईयो उत्पन थाए ने युँ उत्पन न आपी दो बेटा है बरोबर आपने विजा पाटमा चर्चा करी दी दाखला तरीके जेडेन छे एनी सकते ब्रक्रिया करओ जेडेन छेन पेटा ये है सोलीड छे स्केल यह एकवास चे जली यद्रावन चे तो बने शू बेटा तो जेडेन शील 2 बने और वत्ता करीशू बने तो एच्टू बने जेडेन सीएल टू चेन बिटा ए सॉलीड छे न आ वाई उचे थमें जो इन बिटा तो आवी राशायनिक प्रक्रिया में गणी वक्त वाई उपन पैदा थाई तो जिंक नी हेसी एल साथे नी प्रक्रिया आसामी करने संतुलित करू उपर से बिटा ही बेलागभवा पर से केम कहां के एच टू बेंचे तो हैं बेंच करूआ मांटे आगर बेलागभवा पर से तो कितलाग वाई उपन उपन न थाए आई बरोपर याद राखो बिटा कि राशानिक प्रक्रिया दर्मियान कया कया प्रकार ना फिरफार हो जो आमडे तमी जो यू बिटन जो एनी भौती कवस्ता बडलाईगे आई सौलीड़ने एकवासातू तो आई सौलीड़ने गेस मड़े बाउती कवस्ता बडलाई पछी रंग परिवर्तन जोवा मरे एनू उदारन आँछे तापमान बडलाई मेगनेशं पट्टीन उदारन चेन केटलाग वाईयो उदपन थाए तो जो राशानिक प्रक्रिया दर्मीयान वाईयो उदपन थाए तो इपन राशानिक प्रक्रिया शेह खना आठलाइ seguir on is बुलो ख्लीर बेडा तो बाउती कवस्ता बडलाए रंग परिवर्तन जोवा मड़े यहनु तापमान बडलाए अने किटला क्वायोध पन्न थाए अगत्यनों प्रस्णा जे बेडा ब्रवर्वर्ण हवे प्रस्णे ओथा एक बिराशाइनिक समीकरन छे एने कीवी रीते बड़ा बड़ा राशाइनिक समीकरन ने कीवी रीते लखाए ते उदाहरन की समझाओ बड़ा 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 ड्याना आप जो बड़ा राशाइनिक समीकरन ने लखवा माटे शू करूँ पड़े लाखला दरी के मेगनेशम नी पट्टीनू हवा माँ दहन थाउ तमे मेगनेशम नी पट्टीनू हवा माँ दहन थाउ एनू साब्दिक वर्नांचे ने लामबूज इटले शू करूँ पड़े छे पे एने साउथी पेला तो राशाइनिक समीकरन ने लखवा तो ये संकेत म लखूँ पड़े शू करूँ पड़े बेड़ा एने संक्षिप मा निचे मुझब लखाए उदाहरन थी जापूँ के मेगनेशम नी पट्टे नू डहन्थव तेना साभिक वर्णने संक्षित मा निचे मुझब लखाए करी दे लखाए बेड़ा ता मेगनेशम नी पट्टी इसले एनू हवा मा दहन थाई शू तो मेगनेशम ऑक्साइड बने समी करने संतोरी स्वरुप मा लखिदेवाद चलो प्याली खबर पड़े बेड़ा तो आँ समी करन मा मेगनेशम ने ओक्सीजन चे ना बन्दे ने प्रक्रियको गेवाए अने मेगनेशम ऑक्साइड चे ए राशाइनिक प्रक्रियाने अन्ते मरतो पदार्ब चे एटले एने निपजी केवाए तो राशाइनिक समी करन नो साब्दिक वर्णन चे ने संक्षिप्त मा संकेत वाप्रिय निचे मुझब लखाए एमां Mg और O2 बनने प्रक्रियको थे जारे MgO अन्ते प्रक्रियाने अन्तिक राशाइनिक समी करनमा प्रक्रियको थे एने हममेशाद तीरनी डाभी बाज़ुएड लखाए और निपज शें एने तीरनी जमनी बाज़ुए लखाए तो प्रक्रियकों ने तिरनी डाबी बाजुए लखू और निपजों ने तिरनी जमने बाजुए लखू जो एक करता वधारे प्रक्रियकों भाग लेता होए तो वच्चे तमारे प्लस्तु चिनहा मुगू एक करता वदारे प्रक्रिययको जो प्रक्रिययमा बाग लेता होय तो वच्छे प्लस्थ नुक जब शक्रिय keln bisa to do one in perfectly fine प्रस्थ प्लस्थ नहीं निशानी मुखन जुदे पलवी प्रस्थ तमनें ٹूंकु मlem बुछ आये राशायनिक समीकरन नी लाक्षनिक ताओनी तो चर्चा करवेच छे पन टुंक मा यह पूछे क्वे राशायनिक समीकरन केवी रिते लखाए उदारन की समझाओ तो लखवानू कि भी मेगनेशमनी पट्टीनू हवामा दहन थाओ तेनू साब्दिक वरणां चे तुंक मा शंक्षित मा निचे मुझब लखाए तो आ लखिवापड़ी क्लियर पची समीकरन लखे पची तरद जापने उलखवानू कि आ प्रक्रियामा मेगनेशमनी ओक्सीजन प्रक्रियको छे जारे मेगनेशम ओक्साइड ये प्रक्रियानी अंते प्राप्त पतो पदार्थ छे माटे निपज केवाए एना पची नों बुद्धो कि प्रक्रियको ने हम्मेशा तीरनी डाबी बाजुए लखवी निपजो ने हम्मेशा तीरनी जमनी बाजुए लखवी पछी वाद के जो एक करता वदारे प्रक्रिया को प्रक्रिया में बाग लेता होए तो प्लस ना चिनहती जुदा पाड़ वाद और एजरी पे एक करता वदारे निपजो पन जो प्राप्त थती होए तो ए निपजो ने पन प्लस ना चिनहती जुदी पाड़ भी ओके बिटे बिजी बाद उन तमने शरुवात थी बिटा इवी बाद करूँ छो कि कोईपन राशानिक प्रक्रिया चे ने यहने हम्मेशा संतुलिस स्वरुप माज लखवी पड़े बे प्रकार ना प्रस्नों कुछ है शौथी पहला तो आ संतुलिस समीकरन केवाई कोने आ संतुलिस समीकरन कुछ लखिन पछी तमने समझाओ कि आ संतुलिस समीकरन खरेखर केवाई कोने अने कोईपन राशानिक समीकरन ने केम संतुलिस स्वरुप माज लखवू पड़े बड़ो बड़ एपन आपने एक प्रस्ना जे प्रेलो प्रस्ना हो जे कि भी आसंतुलित समीकरन केवाई हो ने उन दमने एक आसंतुलित समीकरन लखुआ है हेच टू वद्ता ओटू हेच टू ओधाय तो आसंतुलित समीकरन केवाई कोने के जी रासायनिक समीकरन मां बनने बाजुए परमानों नी संख्या समान न होए जो जो बेटा आहीं तमें जो बेटा आहीं एच बेच हे तो आहीं एच बेच हे पन आहीं ओक्सीजन बेच हे तो आहीं ओक्सीजन एक का चेनों मतलब के बनने बाजुए एटले के प्रक्रियकोने निप जो ना परमानों नी संख्या समान ना होए तो युजी समीकरन चैन इवा समीकरन ने औशंतूलित समीकरन के वा माँ अध़े अवह जल जो जचो बटा । समीकरनमा बन्ने बाजふय परमान वर्फवनी संख्या समान नहां नहां, एले थाईशू बटा बद्धे बंदे बाजु ये द्रभ्यमान पन समान ना होए उने आ आ समतुनी समीकरन छे न बिटाहिने गणी वकत कंकाल समीकरन पन केवा माव ले चारफी प्यल्ण तु आ समतुनी समीकरन केवाई कोने तो जी समीकरण मा बन्ने बाजू पर्मान वोनी संक्या समानन होए तेवा समीकरण नहीं संतुली समीकरण कहवाए बिजिवाद बन्ने बाजू पर्मान वो समानन थी तेथी बन्ने बाजू द्रव्यमान पर्मान वोनी समानन होए आवा समीकरण नहीं कहु समीकरण कहवाँ मावे बिटा कंकाल समीकरण कंकाल राशाइनिक समीकरण कहवाँ मावे अगे तो आशाइनिक समीकरण कोने के वा उदाहरन आपिनी समझाओ तो खबर बड़ी का आम तो समाने रेदे बेटा समीकरण मा सूचे के राशाइनिक समीकरण ने सब्दों ने बडले साब्दिक वर्णन थी लखवाँ मावे साब्दिक वर्णन थी लखवाँ मावे जो राशाइनिक समीकरण मा बनने बाजु ये पर्मानों ने संख्या समान ना होई तो एवा राशाइनिक समीकरण ने असंतुलिस समीकरण के वा मावे दाखला तरीके H2 बता O2 तो H2O तो जे समीकरण मा बनने बाजु ये पर्मानों ने संख्या समान ना होई तो एवा समीकरण ने असंतुलिस समीकरण विजीवाद जो पर्मानों वो समान ना होई तो बनने बाजु ये द्रभ्यमान पन समान ना होई तो एवा समीकरण ने खंकाल राशाइनिक समीकरण के व बड़ेग तो अपन बिल्कूर सिंपल युपण तुलिस दुलियृत राशानीक सम्हाइन dowla पर एंन्ये चामाटे समीकरंगे संथूलिन संतुलित कर्वों पड़े हैं क्लियर तो संतुलित राशानिक समीकरन कोने के वाए तो सिंपल बेड़ा अवे अनी वेख्या मारे तमने नहीं आपी पड़े संतुलित राशानिक समीकरन तो जी समीकरन मां बन्ने बाजुई पर मानवनी संख्या अने द्रभ्यमान बन्ने समान होए इभा राशानिक समीकरण ने संतुलित राशानिक समीकरण के वाए प्लियर फडिये गवारे जी राशानिक समीकरण मा बन्ने बाजुए पर मानवनी संख्या अने द्रभ्यमान समान होए इभा समीकरण ने संतुलित समीकरण के वाए लाखला तरीक्य जो अबेटा अमणों आपने पर शिम्पल उदार अंडे तुँ 2MG वत्ता वो तुथ 2MG हो अबे प्रस्णतमने सब पूछे कि पर शा मान आटे संतुलित करवू पड़े को शा मान आटे संतुलित करवू पड़े बहु सिम्पल वस्तु वेटा कि पहलो द्रव्य संचैनों नियम छे तो द्रव्य संचैना नियम मुझब कोई पन द्रव्यानों द्रव्यानों सर्जन के नाश न थाए कि पहल। कोई पन द्रव्य संचैना नियम तुमें गली साल बने आगा इतले के बंदे बाजों द्रव्य मान हम्मेशों समान जोएं माटे राशायनिक समै खरणाननों हम्मेशां संतुलन करणों पड़ें ओके बेडा तो आजे तमें केटला प्रस्तों निचर्चा करी तो जो बेडा सवती पेला तो रोजिन दा जीवन मा जोवा मर्दी राशानिक प्रक्रिया तुम मा रोजिन दी राशानिक प्रक्रियाओ निचर्चा करी पछी बिजूशू करी बेडा तो मेगनेशम ने पट्ट आचानिक प्रक्रिया नी चर्चा करी पची राशानिक प्रकिर्या मा केवा फेरफार थाए यहींиль चरचा करी पची कोणी बात करी वेटा तो आ शैंतुलित समीकरन अने शैंतुलित समीकरन न चर्जा करें आपनी चर्चा करें आपना प्रस्टनों मुख्या आखर संचन बेटाई आटला प्रस्टनों तो अलेड़ी आवड़ वाज जोई तो आ लेक्चन नू कुब सगन पूर्वक अभ्यास कर जो बराबर चोक्कस तमने आवड़ी जैसे बरोबर इटले कोई उतावर करें आपने लेक्चन नू अभ्यास करवानू प्रवर इटले कोई प्रोब्लेम रहें नहीं तो बाकी ने चर्चा आवे पस्तिना लेक्चन मा करीशू प्रवर ओके तो बाई-बाई आवजू बेटाई